हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में सीज एंड बॉर्डरिंग कंट्रीज़ को देखने वाले हैं और ये वर्ल्ड मैप का पार्ट वन है। इसमें कौन कौन से सीज यानी कि सागर किन किन कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करता है इसको देखने वाले हैं। इस वीडियो में Aral Sea, Caspian Sea, Red Sea, Dead Sea, Black Sea, Mediterranean Sea and Baltic Sea को देखने वाले हैं। ये सारी सीज किन किन कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है इसको हम ट्रिक से देखने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं कैस्पियन सी को। कैस्पियन सी फाइव कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है एंड इसके लिए ट्रिक है तारिक, T A R I K. T से हो जाएंगे तुर्कमेनिस्तान, ए से अजरबैजान, आर से रसिया, आई से ईरान एंड के से कजाकिस्तान। आपको मैप में यहाँ पे मिल जाएगा कैस्पियन सी एंड ये कौन कौन से कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है तो पांच कंट्री के साथ। टी से तुर्कमेनिस्तान यहाँ पे है, ए से अजरबैजान, आर से रसिया यहाँ पर है, आई से ईरान एंड के से कजाकिस्तान, ठीक है। तो फाइव कंट्री है एंड इसके लिए ट्रिक है तारिक। नेक्स्ट है ब्लैक सी। ब्लैक सी छः कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है एंड इसके लिए ट्रिक है Turkish burger, B U R G E R. तो टर्की से हो जाएंगे टर्की, बी से हो जाएंगे बुल्गारिया, यू से यूक्रेन, आर से रसिया, जी से जॉर्जिया एंड आर से रोमानिया। एंड यहाँ पे मैप में देख सकते हैं ब्लैक सी है। तो ये किन किन कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है इसको मैप में देख लेते हैं। तो यहाँ पे टर्की है एंड यहाँ पे है बी से बुल्गारिया, यू से यूक्रेन, आर से रसिया, जी से जॉर्जिया एंड आर से रोमानिया। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ऑफ मरमरा है जो कि कम्प्लीटली लाई करता है टर्की में, ठीक है। और यहाँ पे है इस्तानबुल के बगल में बोस्फोरस स्ट्रेट जो कि ब्लैक सी को कनेक्ट करता है सी ऑफ मरमरा से। एंड यहाँ पे है डार्डेनल्स स्ट्रेट और ये सी ऑफ मरमरा को कनेक्ट करता है एजियन सी से। एंड इसके बाद है रेड सी। रेड सी छः कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है एंड इसके लिए ट्रिक है seed sea, S double E D S Y, ठीक है। तो एस से हो जाएंगे सूडान, ई से इजिप्ट, ई से इरिटेरिया, डी से जिबूती, एस से सऊदी अरेबिया एंड वाई से यमन। तो छः कंट्री कौन कौन से हो गए तो Sudan, Egypt, Eritrea, Djibouti, Saudi Arabia and Yemen. Map पर देख सकते हैं यहाँ पे है रेड सी, इजिप्ट है, सूडान है, इरिटेरिया है, यहाँ पे है जिबूती है ना, एंड यहाँ पे यमन है, सऊदी अरबिया। तो ये छः कंट्री है जो कि बाउंड्री शेयर करता है किसके साथ, रेड सी के साथ। इसके बाद है डेड सी यानी कि मृत सागर। तो मृत सागर तीन कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है एंड इसके ट्रिक है जिप यानी कि जे I P, जे से जॉर्डन, आई से इसराइल एंड पी से फ़िलिस्तीन। फ़िलिस्तीन का जो वेस्ट बैंक पार्ट है ये टच करता है डेड सी से। यहाँ पे है मैप में डेड सी एंड यहाँ पे ये जॉर्डन है, है ना, ये इसराइल है और ये वेस्ट बैंक फ़िलिस्तीन का।
तो यहाँ पे Gaza Strip and West Bank मिलकर फ़िलिस्तीन बनता है। तो फ़िलिस्तीन का वेस्ट बैंक जो है ये टच करता है डेड सी को। तो तीन कंट्रीज़ है जो डेड सी से बाउंड्री शेयर करता है, जॉर्डन, इसराइल एंड फ़िलिस्तीन। एंड इसके लिए ट्रिक है जे आई पी, जे से जॉर्डन, आई से इसराइल एंड पी से फ़िलिस्तीन। नेक्स्ट है बाल्टिक सी यानी कि बाल्टिक सागर। ये नाइन कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है। एंड इसके लिए ट्रिक है root Germany, sell Poland and Finland. तो रूट जर्मनी होता है जो फिनलैंड एंड पोलैंड को सेल कर देता है यानी कि बेच देता है। तो सेल यानी कि एस ई डबल एल। तो रूट में से आर यू से हो जाएंगे रसिया, डी ई से डेनमार्क, यहाँ पे जर्मनी है तो जर्मनी, सेल में एस ई डबल एल, तो एस से हो जाएंगे स्वीडन, ई से एस्टोनिया, एल से लटविया, एल से Lithuania and Poland and Germany. तो रूट जर्मनी जो फिनलैंड एंड पोलैंड को सेल कर देता है। तो आर यू से रसिया, डी ई से डेनमार्क, जर्मनी, एस से स्वीडन, ई से एस्टोनिया, एल से लटविया, एल से लिथुआनिया एंड लास्ट में पोलैंड एंड फिनलैंड को बेच देता है, ठीक है। तो आप मैप पे देख सकते हैं यहाँ पे बाल्टिक सी है एंड यहाँ पे रसिया है, आर यू से रसिया, डी ई से यहाँ पे डेनमार्क है, है ना, डेनमार्क है एंड यहाँ पे जर्मनी है, यहाँ पे स्वीडन, एस्टोनिया यहाँ पर है, लटविया यहाँ पे है, लिथुआनिया एंड यहाँ पे पोलैंड एंड लास्ट में फिनलैंड। और बाल्टिक कंट्रीज़ किसको कहते हैं, तो ये तीन कंट्री है, Estonia, Latvia and Lithuania. Next है अरल सी, अरल सागर। इसके लिए ट्रिक है यूके, ये दो कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है, यूके याद रखेगा। तो यू से हो जाएंगे उज्बेकिस्तान एंड के से कजाकिस्तान। यहाँ पे उज्बे कजाकिस्तान है एंड ये है उज्बेकिस्तान और यहाँ पे है अरल सी, ठीक है। तो अरल सी दो कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है, उज्बेकिस्तान एंड कजाकिस्तान। नेक्स्ट है मेडिटरेनियन सी यानी कि भूमध्य सागर। तो भूमध्य सागर ये टोटल 22 कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है एंड इसको हम चार पार्ट्स में देखेंगे, European countries, Asian countries, trans continental countries, African countries, ठीक है। तो यूरोपियन कंट्रीज़ में आते हैं Spain, France, Italy, Malta, Monaco, Slovenia, Croatia, Bosnia, Montenegro, Albania and Greece. Asian countries में आते हैं Syria, Lebanon, Israel, फ़िलिस्तीन एंड साइप्रस। Trans continental यानी कि ये एशिया एंड यूरोप दोनों में फैले हुए हैं। तो इसमें एक ही कंट्री आते हैं टर्की, जो कि मेडिटेरेनियन सी से टच करता है, ठीक है, बाउंड्री शेयर करता है। अफ्रीकन कंट्रीज़ की बात करें तो इसमें आते हैं Egypt, Libya, Tunisia, Algeria and Morocco.
यहाँ पे मैप में देख सकते हैं European countries, Spain, France, Italy, Malta, Monaco, Slovenia, Croatia, Bosnia, Montenegro, Albania and Greece. Map पर देख सकते हैं स्पेन यहाँ पे है, यहाँ पे फ्रांस, यहाँ पे इटली, ये है माल्टा जो कि एक आइलैंड कंट्री है, यहाँ पे मोनाको, स्लोवेनिया, यहाँ पे है क्रोएशिया, यहाँ पर है बोस्निया, ये है मोंटेनेग्रो और यहाँ पे है अल्बानिया एंड यहाँ पे है ग्रीस। ये 11 कंट्रीज़ है जो यूरोपियन कंट्रीज़ है और ये भूमध्य सागर यानी कि मेडिटेरेनियन सी से बाउंड्री टच करता है, ठीक है। नेक्स्ट की बात करें तो यह है एशियन कंट्रीज़। तो एशियन कंट्रीज़ में आते हैं Syria, Lebanon, Israel, फिलिस्तीन एंड साइप्रस। मैप पर देख सकते हैं यहाँ पे है टर्की, है ना। टर्की एक ट्रांस कंटिनेंटल मेडिटेरेनियन कंट्री है, यानी कि ये दो कंटिनेंट को टच करता है, एशिया एंड यूरोप। तो ये भी एक भूमध्य सागर से टच करने वाला कंट्री है टर्की, ठीक है। एंड यहाँ पे सीरिया, ये एक एशियन कंट्री है, ठीक है। तो एशियन कंट्रीज़ में कौन कौन से हैं, तो सीरिया है, लेबनान है, इसराइल है, फिलिस्तीन है एंड साइप्रस है। साइप्रस ये एक आइलैंड कंट्री है। यहाँ पे लेबनान, यहाँ पे इसराइल, यहाँ पे फिलिस्तीन। फिलिस्तीन का जो गाजा स्ट्रिप है ये टच करता है भूमध्य सागर से। यहाँ पे साइप्रस, ये एक आइलैंड कंट्री है, ठीक है। इसके बाद है अफ्रीकन कंट्रीज़। तो पांच कंट्री है जो पांच अफ्रीकन कंट्रीज़ है जो मेडिटेरेनियन सी से बाउंड्री शेयर करता है। तो ये है Egypt, Libya, Tunisia, Algeria and Morocco. यहाँ पे मैप में देख सकते हैं इजिप्ट है, लीबिया है, यहाँ पे तुनिसिया है, यहाँ पे अल्जीरिया एंड यहाँ पे है मोरक्को, ठीक है। And this is the question for you, which of the following country borders the Dead Sea. निम्नलिखित में से किस देश की सीमा मृत सागर से लगती है? तो आपका ऑप्शन है जॉर्डन, ईरान, कजाकिस्तान या फिर इजिप्ट।